असलाम लेकुम वियर्ज मैं हूं समीना पाशा उमीद है आप लोग खेरियत से होंगे वियर्ज कप्तान आ गए हैं जी गुसे में और काफी ज्यादा गुसे में और ऐसा लग रहा है कि उनका गुसा है वो ना सिर्फ ये कि उन लोगों के साथ है जो इस वक्त चड़े हुए हैं तुले हुए हैं कि उन्होंने कप्तान को माइनस करना है या उनको बिल्कुल कहीं कॉर्णर करना है या उनका किसी भी तरह नाम निशान मिटाने के खायश मन है जो लोग वो तो अपनी जगा मौजूद हैं ही लेकिन वो भी लोग जो कभी खान के साथी थे उसके हवाले से भी इम्रान खान साब का जो इस वक्त रद्दे मल है वो खासा ऐसा लग रहा है कि जिसको कहते है ना जीरो टॉलरेंस वो वला लग रहा है तो उस पे थोड़ी से आज बात करेंगे मैं ऐसा क्यूं कह रही हूँ पिर अहम केस के हवाले से जो मनें पिछले वी-लॉग में मैंशन किया था क्या उसमें कारवाई हुई है वहाद होगी आपको बताएंगे इम्राण रियास खान साब के हवाले से जनाब क्या खबर है और क्या उसमें हौसल अफजा बात है वह भी थोड़ी से डिसकस करेंगे और लाज की बात करेंगे इसे हागडार साब के बारे में काफी कुछ है जाए वी लॉग में पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें तो जनाब सबसे पहले इम्रान खान साथ की बात हो जाए आपने देखा असदुमर साब ने जो इंटर्वियो दिया उस पर बड़े क्वेशन्स भी लोगों ने उठा दिये हैं बड़ा काफी ज्यादा क्रिटिसिजम बरदाश्ट करना पड़ा असदुमर साब को और काफी हद तक वो जाईस क्रिटिसिजम भी है कुछ चीज़ों के शायद होने मारजन देना पड़ेगा लेकिन ज्यादा तर जो एक नजर आती है उनकी इस पूरे इंटर्वियो में दो तीन आहम चीज़ें वो ये कि उन्होंने इमरान खान साब की पॉलिसी से इफ्तिलाफ किया वो जाजन तो ये कि झा कि उस पुरेगा के बाड़े नहीं दो पूरिशें है यह कोता है। लेकिनम्राइन इम्राइन भाग पी है। PRD के जो है, जय하면 के अथ विजिन के यह मौकफ होता है। यह को भी सपेला में कि तो लिएंज के अच गखे How its' तो ये अजीब सा एक तरज अमल जो है ये किसी भी तरह ना तो इम्रान खान ने कुबूल किया और ना ही उनके फॉल्वर्स ने कुबूल किया तो पीटे आई की सपोर्टर को मायूसी हुई है सदुमर साब की इस रवये से फिर उन्हों ने जिस तरह से माइनस वन के आप्शन के उपर बात की कि अगर इम्रान खान अपनी मर्जी से माइनस वन कर देंगे तो वो ठीक है वो चल जाएगा अगर आप इतने ही कप्तान के डाय हार्ड फैन है तो पिर आप ये कहें कि क्यों माइनस हो वो किस लिए क्या जुर्म किया है उसने जो माइनस हो जाए क्या 9 मही का वाक्या कप्तान я, अकेले भुद जाकर किया है क्या उन्होंने जाकर चीज़ों को आग लगाई", कि हम उन्हों का डिसौन करें जैसे अलताव हुसान के मामले में, अलताव हुसान ने खुद एक स्पीछ की और वो स्पीड जो थी वो सब ने सुनी उसमें उन्होंने पाक्सान मुर्दाबाद के नारे लगाए और ये कहा कि हम इंडिया की फॉज को बुला लेते हैं कि हमारे जो लोग हैं उनकी मदद करें ये फॉज जो है ये गदार है ये विश्टा एक किरों ने बुफ्तगों होने अरकी थी तो जिसके उपर जाहरी सी बात है एक बंदा पने मुझ से जो बातचीत कर रहा है तो वो एक कांट्रवर्शन चीज़ बनी और फिर जिस तरह से मामला दो है इम्रान खान साब ने तो ऐसी कोई बात नहीं की और जो 9 माई का वाक्या वाए वो तो खुद वहाँ पर मौजूद तक नहीं थे वो तो खुद अरेस्ट में थे तो अगर उससे पहले कोई किसी हवाले से ये ठीक है हो सकता है यह planning हो नहीं हो planning नहीं हो हो सकता है कि discussion में बात आई हो कि अगर कोई गिरफ्तारी हो नहीं है जाहर UP सब लोग meeting में बैठे होते हैं तो मुम्किन हा जो भी वाक्याथ होते हैं उसके उपर गुफ्तबू होती है कि अगर गिरफ्तारी हो गई तो क्या करना है अगर पकड़ लिया तो क्या करना है अगर नहीं गिरफ्तारी होई तो क्या करना है तो बहुत सारे options पर बात होती है हो सकता है उसमें ये बात हुई हो कि जी अगर गिस्तारी हुई तो GHQ के सामने इतजाज करना है या कोर कमांडर के हाउस के सामने इतजाज करना है और हो सकता है इतनी बात भी ना इवन हुई हो ये जरूरी नहीं है मैं तो एक बात कर रही हूँ कि हो सकता अगर इस हद तक बात हुई भी हो किसी की तरफ से कोई सजेशन भी आई और उस पे कोई फैसला हुआ नहीं हुआ वो एक तरफ आप छोड़ दें लेकिन बात ये है कि एक पहुँच के सामने बैटके इतजाज करना एक अलग चीज है और बकाइदा चीजों को तोड़ फोड़ करना उनको जलाना तशद्द करना ये एक अलग चीज है और शायद जिस वक्त की सारी डिसकुशन हो रही हो किसी ने ये सोचा भी ना होके कोई रोकने वाला बीच में मौजूद नहीं होगा और इमरान खान साब तो अपना एक इस पे पॉइंट अव्यू रखते हैं पूरा उनका सयाल है ये सारा एक क्रियेटिड इवेंट है तो ये सारी चीजने देखते हुए ये इतना एजी नहीं है आप ये कपड़े जाड़ती खड़े हो जाएं कि हमें तो क्या पता जी होती होंगी भई आप तो कोर कमेटी में हैं आप तो वो किचिन कैबनेट का हिस्सा है कि जो फैसले लिने में शामिल है तो अब आप कैसे क बात कर रहा हैं कि अच्छा वो फूद अपनी मर्जी से माइनस हो जाएंगे तो ठीक है तो ये सारी चीजने जो हैं इससे ना सिर्फ ये कि इन शक्सियाद की मुख्लिफ सियासिर और माउं की अपनी कमजोरी जाहर हुई बलके लोगों ने इसको ना पसंद किया और उसके बात हमने ये भी देखा कि रेक्शन पीट आई के तरफ से भी आया इम्रान खान साब ने परवेश खटक साब को भी शो कॉज नोटिस जारी किया है और इसके साथ साथ असद उमर साब की इंटर्व्यू के अपर उन्हें अच्छी खाती एक एक्स्वानेशन जो है वो जार चोड़ेंगे और सारा मलबा उनके ओपर डाल कर अपने कपड़े जाड कर साइड पर होने की कोशिश करेंगे तो जाहरी सी बात है एक रियाक्शन जो है एक्सपेक्टेड था और वो हमें नजर आया इम्रान खान साब इस वक्त ऐसे लग रहा है कि इन लोगों में इन मुकदमे फौजी अदालतों में चलेंगे इसके हवाले से मैंने आपको कल बताया था कि एक नौर इतनी लाजर बेंच बन है और बड़ी फरमाईशी एक जो हमेशा नामनेहाद जमूरियत पसंदों की वो चल रही है थी ना कि जी काजी फाइज इसा साब को भी शामिल करके तो जी वो काजी फाइज इसा साब को भी शामिल करके चीफ जिस्टिस साब ने इतराज उतारने की कोशिश की कि चलो जी अवी लामा लाई लेगे लेकिन वो लामा जो है वो लथने के लिए तियार नहीं है क्योंकि बेसिकली इस लामे में शिकायत में वजन तो एक जगा खुद काजी फाइज इसा साब भी कांफरिटिबल नहीं है कि ये इनके साथ बैट के मुकदमात सुने बजाहर ऐसा नजर आता है क्योंकि कितने महीनों से वो खुद को बिलकुल अदालती बैंचस से अलग किया हुए है और उन्होंने अपनी दस्तियाबी को यकीनी नहीं बैटके कोई मुकदमा सुनने के लिए तयारी नहीं भी आप जाए आगे मुकदमात सुने लेकिन बैरहल अब उसमें जहां सुप्रीम कोड में डिविजन थी और जो एक नजर आया के पूरा उसके उपर स्यासी महाज खड़ावा तो वो तो काजी फाइज इसा साब ने एक इस मुकदमे में भी काजी फाइज इसा साब ने बैटने से इंकार कर दिया कि जनाब चूंके चीफ जस्टिस साहब तो अब बैंच बनाने के मजाज ही नहीं रहे उनका इफ्तियार ही नहीं रहा क्यूंके हूकूमत पाकिस्तान ने एक बिल पास कर लिया है कानून बना दि तो काजी फाइज इसा साब अलग हुए साथी साथ उनके जिस्टिस तारिक जो है वो भी तारिक मसूद साब वो भी अलग हुगए इसी बन्याद के उपर मुनिका मैं अभी इत्वाइब करता हूँ और यह दोनों साहिबान अलग हुगए तब बाकी रह गया साथ रुपनी तो मसला यह वली सूरत है पर जब फैसला उस पर महफूज है उस केस की हेडिंग हो चुकी है जब फैसला आएगा उसके बाद जो भी उसका फैसला हो अगर वो उसमें यह कहते हैं कि जी कानुन साजी ठीक है तो इसका मतलब है ठीक है आगर से तीन लोग बना लिया करेंगे और अगर वो कहते हैं कि नहीं ठीक है तो भई ठीक है आगए से अब नहीं मिनेंगे तो इस बात के ओपर यह वला मुकदमानी मैंने सुनना यह तो एक अजीब सी बात है इस तरह तो पर इसका मतलब है अदालतों को ताले लगा देते हैं बंद कर देते हैं जब तक कि इन होता है काम तो चलाने होता है लेकिन बारा अब जो भी उनका इंटेंशन है वो तो भी बेतर एक्स्प्रेइन कर सकते हैं लेकिन अलग हो गए वो अर उसके बाद जो एक चोटी मोड़ी सी समात हुई उसमें यह सवालात उठाए गए कि जो मुतासरीन हैं वो क्यों नहीं द इन खुद क्यों नहीं इन फौजी दालतों में ट्राइल के खिलाफ वाज उठाई तो यह सारी चीज़ें हैं अब देखते हैं आगे इसकी क्या लेकिन मुझे नजर यही आ रहा है कि इसके उपर जो भी फैसला आएगा उसको भी पूरा-पूरा मुतनाज़ बनाया नहीं इस बात को आप छोड़ दें वस इस पर बात करें कितने बेंच क्या बेंच कौन सा जज़ कौन सा जज़ नहीं अभी भी इनोंने यही हरकत करनी है यह जी इसी चक्कर में पड़े लाएंगे कि बेंच तो बनाई गलत था यह था वो था और जनाब उसके बाद यह अर जा था उनके ट्वीट से मुझे यह अंदाजा हो रहा है कि वो जिनके पास भी इमरान रियाज हैं इस वक्त उनके साथ कहीं ना कहीं किसी ना किसी तौर वो इंगेज हैं उनके वकील क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने बड़ी तसली के साथ यह बात किये कि वो बखेरो जिनके पास हैं उनके साथ किसी ना किसी सता पर कोई निगोसियेशन चल रही हैं और कुछ टर्म्स होंगी जो के अभी डिसाइड होनी है कुछ मामलात होंगे जिनके ओपर वचार होंगे के एक यकीन दहानिया हो जाएं और उसके बाद उने रिलीस किया जाएं और जैसे मै अगर जल्दी कॉंपरमाइस कर लेते तो जल्दी बाएर आगा और अभी मेरा अंदाजा यही है कि शायद वह बहुत जादा जो बेसिक उनके प्रिंस्पल्स हैं उनके पर वह कॉंपरमाइस नहीं करेंगे और यही वज़ा है कि जितनी भी तकलीफ काट रहे हैं उनकी फैम बाकी यह जरूर बाट ठीक है जो मैं खुद भी समझती हूं कि ऐसा ही होना चाहिए कि जिनको नहीं भी को इन्फरमेशन बिला वज़ा की फुदूल की खयासा राइया ना करें और ऐसी बाते ना फिलाएं कि यह हो गया उने कुछ यह हो गया उने कुछ तो क्योंके उनकी बिला वज़ा हवाई बातें नहीं करती और करनी भी नहीं चाहिए क्योंके जाहिरें उनकी एक फैमिली है जो इस तरह की फुदूल हमारी बातों से गख्यानूसी बातों से और हवाई बातों से वो परेशान होती है तो जिनके पास कोई मुसद्दका इतलाइक हैं वो तो के वह जो फो बात करने लेकिन जनके पास नहीं हो उनको ग्रेज करना चाहिए करने उनके असानिया पुदा करें और वो जल्द अपनी फैमिली के दरम्यान हों, हम सब के दरम्यान महजूद हों, अल्ला तला उनकी हिफादत फरमाए लास्ली में जरा इसागडार साब पर जरूर बात करना चारी हूँ, इसागडार साब ने जो हरकत की है यह वही हरकत है कि जिसके बारे में आप कहलें कि खिस्यानी, बिल्ली, खंबा नोचे, यह आप यह कहलें कि जब बंदरिया के पल, वो पैर जलते हैं तो बच्चे नीचे ले रहता है यह कुछ भी आप कहलें कि जब आपसे कुछ बंद नी पड़ा होता ना तो आपका बस नी चल रहा होता कि जो सामने आए वो उसकी आप पर टाइल आना शुरू करें इस आपडार साब की फ्रेस्ट्रेशन का भी सब यही आलब नजर आ रहा है कि दावे तो इतने बड़े-बड़े बात करोडों की और दुकान पकोडों की वाली सूरतहाल दावे आने से पहले यह 200 से नीचे डॉलर 200 से नीचे पेटुर तो यह तो कुछ हाली और फलाँ तो बला और आ की सूरतहाली के पहले से भी गई गुजरे आएमेफ से इनसे बात सीर्ट हो नी सकी मू लगाया नी आएमेफ नहीं और उसके बाद पर उनको भी आँखे कि नहीं किया उसके साथ ये कि अब इस पे सवाल भी नहीं हो सकते और अगर कोई सवाल करेगा तो हम उसको मारना शुरू कर देंगे बकाइदा हम जहलों कि तरह हत अपाई शुरू कर देंगे ये इस वक्त लेवल आ गया है और ये वह लोग है नाजमीन जो आप इनको बाहर क ऐसे जो काफी में हुआ मैं को इस तरह की जिसों को अप्रिषेट नहीं करती कि बही आप राच चलते लोगों के साथ गालं गिलोथ शुरू कर देंगे लेकिन मैं आपको बता यह रही हूं कि वहाँ पर ये लोग इस तरह की हर्कतें करते है कि किसी को आवैसे मार्पीट श पुसक्राते वे कर रही थी इस हाग डार साथ के साथ हार्ट टॉप में जो एंकरने किया था पसीने इनके निकल रहे थे बात करने जो गए नहीं थे गला कुछ को रहा था पानी पीपी के इनका बुरा हाल हो रहा था लेकिन चुप करके बैटे वे थे की थे उसके साथ बत्त कुई यह हैं लोगं की बाहर यह ऐसे सीधे होते हैं और यहां आकर उनकी बदमाशे ही नहीं खतम होती हैं जणाब इनका बस नहीं चल रहा हुथा कि साथियों को जान से मारते हैं इनके मूब तपड लगाते हैं इस तरह कि क्यों हमारी कारकदगी पर सवाल क्यु उठा रह उन्हें कुछ नजर नहीं आता है इस मुल्क का मुस्तविया और फिर उसके उपर इंसे सवाल करो तो यह उपर से हमारी शेयरत के उपर पाउं रखने के लिए तयार है इनका बस नहीं चल रहा है के मीडिया परसंस जो जरा सी भी कोई आवाज उठारे हैं उनको गला दबाद हैं उनका जितना कर सकते हैं न वो कर रहे हैं यह आप यकीन मानियें बिल्कुल अज़ादी साफ़त खता मैं इस वक्तार पाक्सान में चैनल्स पिल्कुल कंट्रोल हैं एक एक लाइन थक इनका बस नहीं चल रहा है लिखी वही आरी हो कि वो हम चलाए है मैं तो कहते हूं वैसे ही बंद करते हैं सारे चैनल्स और सिरफ पी टीवी की लाइफी देदें सब को यही चल वाले सब क्योंकि आप नहीं करने जेनी तो फाइदा क्या है यह नामने हाथ की जमूरियत का जो आपने इस जाकर रखावा है तम गापने उपड़ पता तो सब कोई नहीं बदमाशी चलती है समोल्क में रूल आफ लाउ तो है नहीं कानून तो है नहीं किसके पास आजाएंगे पुलीस के पास इदादमों के पास तो आपको बता है क्या कर लेंगे वो और इस मीडिया के जो लोग हैं वो वैसी आदे बिके में आदे कॉम्प्रमाइज बस मोजें इनकी लगी वी देखें कितनी देर लगाते हैं मिलते लिए विलोग अपना ख्याल रुकिया लगा